नमस्कार, Gyanvid में आपका स्वागत है। दोस्तों, दस्त loose motion पेट से संबंधित रोग जिसे Diarrhea भी कहते हैं, जो पाचन तंत्र बिगड़ने के कारण हो सकता है। बड़े और बच्चे दस्त और पेट में मरोड़ की समस्या से कोई भी प्रभावित हो सकता है। खाने पीने की गलत आदतें दस्त के प्रमुख कारण है। इसके अलावा ज्यादा गर्मी और सर्दी लगने से भी पतले दस्त हो सकते हैं। छोटे बच्चों और नवजात शिशु के दस्त अगर जल्दी ठीक ना हो तो तुरंत डॉक्टर से मिलें और जांच करवाकर ट्रीटमेंट शुरू करें। बिना जानकारी के बच्चों को दस्त रोकने की दवा ना दें। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं दस्त रोकने के पांच उपाय और घरेलू नुस्खे। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आप हमारे Gyanvid यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए अब आपको बताते हैं दस्त रोकने के पांच घरेलू नुस्खे और उपाय। पहला है, दस्त अगर आपको लगती है तो आप पांच ग्राम जीरा और पांच ग्राम सौंफ लेकर बारीक पीस लें और इसका चूर्ण बना लें। अब एक गिलास पानी लें और इसके साथ एक चम्मच चूर्ण लें। इस घरेलू नुस्खे से loose motion की जल्दी निजात मिलती है। दूसरा है, एक नींबू, एक गिलास गाय का दूध लें और उसमें निचोड़ें और तुरंत पी जाएं। इस उपचार से भी loose motion से आराम मिलेगा। तीसरा है, दस्त का उपचार करने के लिए कच्चे केले का उपयोग भी आप कर सकते हैं। बिना छिले हुए तीन से चार केले उबालें। अब एक चम्मच घी किसी बर्तन में डालें और गर्म करें। इसमें उबले हुए केले छीलकर डालें और साथ ही तीन से चार लौंग भी डालें। इसके बाद एक और बर्तन लें, इसमें आप लगभग आधा चम्मच धनिया, एक कटोरी दही और थोड़ा सा सेंधा नमक डालें और अच्छे से मिला लें। अब केले को इस दही में डाल दें और थोड़ा पानी मिलाकर धीमी आंच पर कुछ देर तक इसे पकाएं। और दोस्तों, ठंडा होने के बाद इस मिश्रण का आप सेवन करें। दस्त रोकने के लिए ये दवा काफी फायदेमंद है। आइए अब आगे बढ़ते हैं। चौथा है, दस्त से हो या कब्ज, इस बगोल से दोनों बीमारियों के इलाज में मदद मिलती है। dast lagne pr इस बगोल दही में डालकर खाने से आपको जल्दी राहत मिलेगी। पांचवा और अंतिम gharelu upchar है कि आप चार छोटी इलायची चार कप पानी में डालकर इसे पकाएं। पानी जब तीन कप का रह जाए तब इसे ठंडा होने दें और इसे थोड़ी देर रखें। दिन में हर चार घंटे के बाद एक कप पानी पिएं। छोटी इलायची loose motion का इलाज करने में काफी फायदेमंद है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने आपको बताया दस्त रोकने के पांच घरेलू और आसान नुस्खे। उम्मीद करते हैं Gyanvid यूट्यूब चैनल का ये छोटा सा वीडियो आपको जरूर से पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और हमारा Gyanvid यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। नमस्कार।